दौरे में लोकायुक्त पुलिस की टीम ने आज मंगलवार को आज सुभा सहायक आपकारी आयुक्त आलोकुमार खरे के कई ठिकानों पर एक साथ कारिवाई की खरे के इंदौर के पाँच ठिकानों सहित राइसेंग छटरपुर में इस्तित ठिकानों पर भी कारिवाई की गई भोपार लोकायुक्त के निवासी लाजी खरे के निवास पर भी कारिवाई चल रही है इसी तरह भोपार लोकायुक्त के निर्देश पर सागर लोकायुक्त की टीन छटरपुर में कारिवाई कर रही है मामला आए से अधिक संपत्ती का है राइसेंग में लगबग 20 एकर में आलिशान फार्म हाउस मिला है ऐसे ही डाबर इमलिया में 21 एकर जमीन में फार्म हाउस बना है काफी मात्रा में नगदी भी मिली है इंदोर के ग्रेंड एक्स ओटिका सहित एक अन्य स्थान पर जब टीम पहुँची तो उन्हें ये ताला मिला रोलिंग ना, सिर्फ किस तरी की काड़ गई इंदोर में अभी जानी पर इनके वरुद एफाई यार जीरो अब्लिक दोहजार नीस धारा तेरा एक भी तेरा दो धारा बारा विस्टा चार्ण वान अदिन्यम एक सो बीस भी भारते दन विधान के अंतरगत प्रात्मी की दर्ज की गई प्रात्मी की विवेचना की इनकुरम में आज इंके पाँच स्थानों पर, पाँच स्थानों पर बोपाल लोकाईटटकूलिस की अलग-अलग टीमों ने एक साथ चापामार कारवाई परार्ण में की इनके चतरपुर-स्थित-पत्रिक निवास पर इनके भोपाल निवास पर इंदौर में इंदौर ओफिस में और राइसें मिन के जो दो फार माउस हैं वहाँ पर एक साथ ये चापा मार कारवाई की है हमारी टीमें अवेट संपत्ति से संबंदित दस्तावेग नंगदी कैस और जो भी वेलियोबल से उनके वारे में सर्च कर रही है लास्ट स्थती जब सारी टीमें एक साथ कारवाई पूरी हो जाएगी तब बताना संभाव होगा अब भी आपको क्या विला से कि स्थतावेग या जो भी बेचना से संबंदित होंगे संपत्ती से या इंके आय और बेय से संबंदित वो सारे दस्तावेग और बस्तुनों का बारे में हम सर्च कर रहे हैं जैसे ही बोपाल में कारवाई चल रही है और सुरी आलोक कुमार खरेजी अपने बोपाल निवास पर है वहाँ कारवाई जैसे पूरी होगी या हमें सुलिधा जना कोगा तो हम तुरंट चाहिए उलवा करदे। मेरा नाम डप्टर सलील सर्मा निरिक्षक लोकायत लोपाल संभाग भूपाल इसमें ये भी एक बात निकल रहा है